यह सपना है यह हकीकत अगर आप लोग को पता चले तो हमें जरूर बताना बस स्टाप पक खड़ी अकेली अंजली को देर रात का सननटा बेचैन कर रहा था फिर कुछ देर बाद उसकी बस आ गई बस में चड़ते ही अंजली ने देखा बस लगवक खाली थी और सबसे पीछे सीट पर एक बुढ़ी अवरत बैठी थी और उस बुढ़ी अवरत ने सीर से पैर तक काले कपड़े पैने हुए थे अंजली थोड़ी दूर वाली सीट पर जाकर बैठ गई सीट पर बैठते ही अंजली ने पीछे एक आहट सुने उसने पीछे जहाग कर देखा तो बुढी आवरत उसे ही घूर रही थी आवरत की आखे बिल्कुल सफेद थी और चेरे पर एक घ्यानत मिश्टान थी अंजली डर गई और वो उठ करके बस कंड़क्टर के पास गई और पूछा की वह आवरत कौन है फिर कंड़क्टर ने अजीब सा मुव बनाते हुए कहा इस बस में कोई आवरत नहीं है बिटिया पूरी बस खाली है इस बस में सिर्फ तुम हो अंजली का दिल यह सुन करके धकदक करने लगा उसने सोचा शायद थकान की वज़ह से मुझे या भ्रम हुआ होगा वो अपने सीट पर वापस आकर बैठ गई कुछ दिर बाद अचानक पूरे बस में अजीब सी गंद यानी बद्वु फैल गई जैसे की कोई चीज सड़ गई हो अचानक अंजली की नजर सामने वाली सीट पपड़ी वहाँ एक काला कुट्टा बैठा हुआ था उसकी लाल आखें अंजली को ही घूर रहे थी अंजली डर के मारे चीखने ही वाले थी कि कुट्ट्टर ने गुराने की आवाज निकाली और सीधे अंजली के तरफ छपट पड़ा बस में अंधेरा छा गया अंजली को बस यही याद रहा कि वो उठी तो पसीने से पूरी तरह से भीग चुकी थी और वो अब भी बस स्टाप पर इथी और सुबा हो चुकी थी पीछे मुण कर दिखा तो बस स्टाप पर कोई नहीं था सिर्फ एक काला कुट्टा दूर खरा अंजली को ही घूर रहा था अंजली को रात भर का खौफना की सपना हमेशा याद रहा लेकिन क्या वाकई में सिर्फ सपना था या कुछ और अगर आप लोग को पता चलता है दोस्तों आप लोग कमेंट बाक्स में जरूर बताओ